हेलो फ्रेंड्स स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का अपने योटीब चैनल सौफटेक में आज मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ कि होम थेटर की जो एक आइसी आती है बीस पचास टंबर की उसे कैसे चेक करते हैं तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हैं आईसी को टेस्ट करना है स्टार्ट करते हैं तो यहां आप देख सकते हैं कि यहां मेरे पास चार आईसी है जो कि मैं अभी अभी मार्केट से लेकर आया हूँ और एक आईसी जो है मेरे पास ख़राब है जो कि सौटेड है तो चलिए हमें इस I.C. को भी Чेक करने के लिए हमें मल्टीमिटर को बजर रींज पर रखना होगा तो इसे हम सेट कर लेते हैं तो इस वीडियो मैं नो मेरे पास जो ठीक आय से हुससे चेक करने वाला हूं आइक ज़ाब आईसी है उसे चेक करूँजा मैं तो चलिए IC को चेक करने शुरूर करते है तो इसे चेक करने के लिए हमें multimeter के red wire को हमें IC के ground pin पर रखना होगा और हमें multimeter के black wire से IC चेक करेंगे तो चलिए देखते हैं इस पर हमारे पास जो ठीक IC है उस पर कितनी reading आती है झाल झाल तो यहां आपने देखा कि हमारे पास जो दो ठीक आईसी थी तो उसमें अलग-अलग पिंस पर अलग-अलग नमबर सो कर रहे हैं तो चलिए अब ख़राब वाली आईसी को चेक करते हैं तो यहां आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो नीव वाली आईसी है और जो सौर्टेड आईसी है उसके सेम पिन पर हमें अलग-अलग रीडिंग्स मिल रहे हैं इसका मतलब कि यह आईसी खड़ाब है तो खड़ाब आईसी होगी तो उस पर केस के अकॉर्डिंग अलग-अलग रीडिंग्स करेगी तो यह कोई फिक्स नहीं है कि हर खड़ाब आईसी पर सेम रीडिंग्स सो होगा उसमें अलग-अलग रीडिंग्स कर सकते हैं तो फ्रेंट्स उमीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई हो अगर वीडियो पसं झाल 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 झाल